आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं किस तरह हम अपने वाईफाई नॉट फाउंड के एरर को सॉल्व कर सकते हैं, यानी कि हमारी जो taskbar है यहाँ पर हमारे पास वाईफाई का आइकन अवेलेबल नहीं है और हमारा जो इंटरनेट है वो भी डिसेबल है, तो किस तरह हम इसको इनेबल कर सकते हैं और इन तमाम एरर को सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले हमने विंडो प्लस आर प्रेस करना है, रन कमांड में टाइप करना है services dot M S C. तो जैसे ही हम services dot M S C type करेंगे, ओके के बटन पर अप्लाई करेंगे तो इसका जो डायलॉग बॉक्स है कुछ इस तरह से हमारे पास अपीयर होगा। यहाँ पर हमने फाइंड करना है WLAN Auto Config और डब्ल्यू का बटन हमने प्रेस करते रहना है। जैसे ही हम इसका बटन जो है वो प्रेस करते रहेंगे, यानी कि डब्ल्यू प्रेस करते रहेंगे, तो हमारे पास यहाँ पर हम देख सकते हैं WLAN Auto Config, यहाँ पर इसको हम सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद इसके ऊपर डबल क्लिक करना है। इस मिनी बॉक्स को हम थोड़ा जूम करते हैं। जूम करने के बाद यहाँ पर हम Startup type इसको हमने सेट करना है Automatic पर। तो जैसे ही हम इसको Automatic पर सेट करेंगे और अप्लाई करेंगे और इसके बाद हमने इसको ओके करना है। तो जैसे ही हम इसको ओके करेंगे तो इस बॉक्स को हमने क्लोज करना है। तो इस बॉक्स को क्लोज करने के बाद हमने अपने पीसी को Restart करना है। इसके बाद भी अगर यहाँ पर हमारे पास प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई तो इसके बाद हमने स्टेप नंबर टू पर वर्क करना है। वो स्टेप नंबर टू क्या है, हमने स्टार्ट के ऊपर हमने राइट क्लिक करना है। तो स्टार्ट मेन्यू में आएंगे, यहाँ पर हमने नेटवर्क कनेक्शन इसके ऊपर अप्लाई करना है। तो जैसे ही हम इसके ऊपर अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर भी हम देख सकते हैं हमारा इंटरनेट नॉट कनेक्टेड है। हमने चेंज नेटवर्क अडाप्टर पर क्लिक करना है। तो जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे और वाईफाई को सिलेक्ट करके राइट क्लिक करेंगे और इसको इनेबल करेंगे। अगर ये डिसेबल है तो फिर इसको इनेबल करेंगे, अगर इनेबल है तो डिसेबल करेंगे, फिर इसको इनेबल करेंगे, यानी कि इसको हमने इनेबल करना है। तो इसको इनेबल जैसे ही हम करेंगे तो यहाँ पर हम देख सकते हैं taskbar पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो इंटरनेट या वाईफाई से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। इसके बाद हमने सिंपल सा काम करना है, हमने वाईफाई के ऊपर राइट क्लिक करना है, प्रॉपर्टीज़ में आना है। तो इसका जो मिनी बॉक्स है कुछ इस तरह से हमारे पास अपीयर होगा। इसके बाद हमने यहाँ पर एक सिंपल सी सेटिंग करनी है, कॉन्फ़िगरेशन पर अप्लाई करना है, यानी कि कॉन्फ़िग करना है इसको। तो यहाँ पर हमारे पास काफ़ी सारे टैब्स हैं, इनमें से हमने सेलेक्ट करना है पावर मैनेजमेंट और यहाँ पर हमने डिसेबल करना है पावर, इसका जो वाईफाई का पावर सेविंग मोड है इसको डिसेबल करना है, ओके करना है और क्लोज करना है। इसके बाद इस बॉक्स को भी हमने क्लोज करना है। तो ये सेटिंग हो चुकी है, हमारा तमाम जो भी वाईफाई से रिलेटेड प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएंगे। इसके बाद हमने सर्च में आना है और यहाँ पर टाइप करना है एडिट पावर प्लान, या आप सिंपल पावर टाइप करके ओके कर सकते हैं। इसको जैसे ही हम ओके करेंगे तो ये सिंपल सा बॉक्स हमारे पास अपीयर होगा। यहाँ पर हमने चेंज एडवांस पावर सेटिंग इसके ऊपर अप्लाई करना है। जैसे ही हम इसके ऊपर अप्लाई करेंगे तो इसका बॉक्स हमारे पास यानी कि मिनी बॉक्स जो है वो कुछ इस तरह से अपीयर होगा। यहाँ पर हमने इसको बैलेंस पर सेट करना है, यानी कि यहाँ पर मोर का बटन है, इसको बैलेंस पर सेट करेंगे और यहाँ पर फाइंड करेंगे वायरलेस अडाप्टर सेटिंग। तो इसके प्लस के बटन पर क्लिक करेंगे, फिर पावर सेविंग में आएंगे, इसके प्लस के बटन पर क्लिक करेंगे, ऑन बैटरी को हमने सेट करना है मैक्सिमम परफॉर्मेंस पर, यानी कि यहाँ पर हमारे पास काफ़ी सारी परफॉर्मेंस है तो इसमें हमने सेलेक्ट करना है मैक्सिमम परफॉर्मेंस और प्लग्ड इन, यानी कि अगर आपका कंप्यूटर है तो वहाँ पर भी आपने इसको मैक्सिमम परफॉर्मेंस करना है, अप्लाई करना है, ओके करना है और इस बॉक्स को क्लोज करना है, तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी सॉल्व ना हो।
तो स्टार्ट के बटन पर राइट क्लिक करना है, कमांड प्रॉम्प्ट एडमिन को हमने सेलेक्ट करना है। तो इसकी ब्लैक विंडो कुछ हमारे पास इस तरह से अपीयर होगी। यहाँ पर हमने एक कमांड टाइप करनी है जो कि आपको डिस्क्रिप्शन से भी मिल जाएगी। आपने यहाँ पर टाइप करना है N E T C F G dash D. Enter करेंगे, आपके जितने भी वाईफाई से रिलेटेड प्रॉब्लम है या आपकी इंटरनेट की स्पीड स्लो है या जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। इसके बाद आपने एक सिंपल सा काम करना है, यहाँ पर आपने टाइप करना है लास्ट में एग्जिट। तो जैसे ही हम एग्जिट टाइप करेंगे तो ये बॉक्स हमारे पास डिसअपीयर हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा। इसके बाद आपने स्टार्ट के बटन पर राइट क्लिक करना है या क्लिक करना है, इसमें पावर को सिलेक्ट करना है, Restart करना है ताकि तमाम जितनी भी सेटिंग हम कर चुके हैं वो हमारी अपडेट हो जाएँ और हमारे वाईफाई का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाए।